जी अस्सलाम वालेकुम। हम चैप्टर 16 डिस्कस कर रहे हैं आपका अपील, रेफरेंसेस एंड पिटीशन। इसका हम लास्ट पॉइंट रहता था जो हमने डिस्कस करना था, जो कि है आपकी अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी। एक तो टैक्स पेयर, क्योंकि पहली अपील कौन करता है, टैक्स पेयर करता है, जब उसको वो डिसएग्री करता है कमिश्नर के डिसीजन के साथ, कमिश्नर के असेसमेंट ऑर्डर के साथ। उसके पास एक ऑप्शन है कि वो कमिश्नर APPEALS के पास अपील लेकर चला जाए। अगर कमिश्नर अपील ने उस पर डिसीजन दे दिया, अगर वो उससे भी डिसएग्री कर रहा है तो वो अपीलेट ट्रिब्यूनल में चला जाए। अगर वो अपीलेट ट्राइब्यूनल के डिसीजन से भी डिसएग्री कर रहा है तो वो जा सकता है हाई कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकता है। उसके पास दूसरा ऑप्शन ये है कि वो बोर्ड, फेडरल बोर्ड, जो आपकी federal board of revenue FBR है, उसको अपील कर सकते हैं कि जनाब एक, आप एक डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी बनाएँ, कंस्टिट्यूट करें और उससे क्या करें, जो भी हमारा डिस्प्यूट है उसको रिजॉल्व करवाएँ। अब वो किस तरह से डिस्प्यूट कमेटी अपॉइंट होगी, किस तरह से उसकी प्रोसीडिंग्स होंगी, किस तरह से वो डिस्प्यूट रिजॉल्व होगा, वो भी हम डिटेल में देखते हैं। एन एग्रीव्ड पर्सन, वो कौन है हमारा यहाँ पर, Company भी हो सकती है, एओपी भी हो सकती है, इंडिविजुअल भी हो सकता है। In connection with any dispute pertaining to the liability of tax against aggrieved person और admissibility of refunds as the case may be. ऐसा भी हो सकता है कि मैंने, मेरे मुताबिक, मेरी जो टैक्स असेसमेंट के मुताबिक टैक्स लायबिलिटी बन रही थी वो 5 लाख बन रही थी, लेकिन कमिश्नर ने जो असेसमेंट ऑर्डर पास किया है, जो अमेंडमेंट की है असेसमेंट के अंदर, उसने कहा है कि जी नहीं 5,50,000 या छः, छः लाख कह देते हैं, वो आपकी टैक्स लायबिलिटी बनती है। अगर मेरे मुताबिक मेरे रिफंड्स बन रहे थे 50,000 रुपये और कमिश्नर कहते हैं नहीं आपके रिफंड्स बनते हैं 30,000 रुपये, तो डिस्प्यूट आ गया यहाँ पर। तो इस केस में भी मैं रिक्वेस्ट कर सकता हूँ बोर्ड को कि वो एक कमेटी कंस्टिट्यूट करें जो हमारे इस कॉन्फ्लिक्ट को, इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करे। The extent of waiver of default surcharges and penalty. आपको पता है, आपने चैप्टर 14 में पढ़ा है कि अगर आप रिवाइज रिटर्न करते हो, लेट रिटर्न सबमिट करवाते हो, तो उस पर आपको 25%, 50%, इवन के 100% पेनल्टी पड़ जाती है। तो उसमें अगर आप कोई वेवियर करवाना है, उसमें कोई डिस्प्यूट चल रहा है, तो फिर उसमें भी आप क्या कर सकते हो, उसकी रेजोल्यूशन, अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की रिजॉल्व करने के लिए आप कमेटी की कॉन्स्टिट्यूशन रिक्वेस्ट कर सकते हो।
एनी अदर स्पेसिफिक रिलीफ जो आपके मुताबिक रिलीफ बनता है लेकिन आपको FBR नहीं दे रहा, कमिश्नर नहीं दे रहा, तो उस केस में भी आप क्या कर सकते हो, रिक्वेस्ट कर सकते हो कि वो आपकी apply to board for the appointment of a committee for the resolution of any hardship or dispute mention in detail in the application. तो आप अंडर एप्लीकेशन क्या करोगे, अप्लाई करोगे कि आप एक कमेटी को बनाएं जो हमारे इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करे, विच इज़ अंडर लिटिगेशन। और वो डिस्प्यूट क्या होना चाहिए, किसी court of law. Court of law क्या है आपका, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, या एपलेट अथॉरिटी जो क्या है आपके appellate tribunal authority, except where criminal proceedings have been initiated. अगर उस पर अभी जो प्रोसीडिंग्स है अभी वो इनिशिएट नहीं हुई तो आप वहाँ से वो जो भी आपकी अपील है वो विड्रॉ करके आप क्या कर सकते हो, रिक्वेस्ट कर सकते हो रेलेवेंट कोर्ट को, तो आप बोर्ड को रिक्वेस्ट कर सकते हो कि वो क्या करें, कंस्टिट्यूट करें कमेटी को। मतलब यह है कोर्ट ऑफ Law और एन एपलेट अथॉरिटी क्या है आपकी, मतलब कमिश्नर अपील के डिसीजन के बाद ही आप क्या कर सकते हो, रिक्वेस्ट कर सकते हो कि वो एक कमेटी कंस्टिट्यूट करें और आपकी जो डिस्प्यूट है उसको रिजॉल्व करें। The board may after examination of the application of an aggrieved person appoint a committee within 60 days of receipt of such application in the board. Dates आप दिन आपने याद करना है, जो दिन आपको यहाँ पर बार बार मेंशन हो रहे हैं कि जैस, जिस जैसे ही बोर्ड को एप्लीकेशन रिसीव होगी कमेटी बनाने के लिए, तो उसने एप्लीकेशन से 60 डेज़ के अंदर उसको क्या करना है, एप्लीकेशन को अगर वो एक्सेप्ट करना है तो वो क्या करेगी, कमेटी बनाएगी। तो कमेटी किस के कितने मेंबर होंगे, an officer of inland revenue not below the rank of commissioner. Commissioner हो सकता है या उससे बड़ा भी कोई बंदा हो सकता है। A person to be nominated by the taxpayer from panel notified by the board. अब टैक्स पेयर क्या करेगा, वो भी क्या करेगा, एक पर्सन को नॉमिनेट करेगा, लेकिन वो जो पर्सन कौन से पर्सन में से नॉमिनेट करेगा, वो पैनल भी कौन नोटिफाइड करेगा, federal board of revenue notify करेगा। जिसमें कौन हो सकते हैं, उस पैनल में कौन हो सकते हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स या कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स, जिनके पास मिनिमम 10 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए टैक्स की फील्ड का, मतलब जिनके पास टैक्स का प्रैक्टिस प्रैक्टिशनर भी जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स या कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स हों, वही यहाँ पर क्या आ सकते हैं, उसको नॉमिनेट करवा सकते हैं। या reputable businessman as nominated by chambers of commerce and industry, मतलब ये मंशा हो सकता है आपका, अब्दुल रज़ाक दाऊद हो सकता है, और भी आपके काफ़ी सारे असद उमर साहब हो सकते हैं, ये आपकी क्या है रिप्यूटेबल बिजनेस में बिजनेसमैन है आपकी सोसाइटी में। तो ये पैनल वो क्या करेगा, 5 6 या 7 8 ऑप्शन देगा उस पर्सन को कि आप इनमें से कोई पर्सन नॉमिनेट कर सकते हो।
The aggrieved person or the commissioner or both, as the case may be, shall withdraw the appeal pending before any court of law or appellate authority after the constitution of committee by the board. तो जैसे ही कमेटी कंस्टिट्यूट होगी उनके डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए, तो जिसने भी अपील की हुई होगी कोर्ट में, वो क्या करेगा, उस अपील को विदड्रॉ कर लेगा। अगर जब तक वो उस अपने ऑर्डर को विदड्रॉ नहीं करेगा और रेलेवेंट कोर्ट का, अगर वो जिस कोर्ट में भी वो प्रोसीडिंग चल रही हैं आपने मिल की थी, उसका जो विदड्रॉल विदड्रॉल जो लेटर है, विदड्रॉल को जो ऑर्डर है, जब तक वो कमेटी को रिसीव नहीं होगा, कमेटी वो आपकी जो प्रोसीडिंग्स हैं वो उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए उसको कमेंस नहीं करेगी। मतलब कमेटी की प्रोसीडिंग्स के लिए आपके डिस्प्यूट को कमेटी में रिजॉल्व कर-, करवाने के लिए आपको अपनी अपील क्या करवानी होगी, विदड्रॉ करवानी होगी। Provided that if the order of withdrawal is not communicated within 75 days, 75 days of the appointment of the committee, the said committee shall be dissolved and provision shall not apply. अगर विड्रॉल का जो ऑर्डर है वो 75 डेज़ के अंदर वो रिसीव नहीं होता कमेटी को, तो जाहिर सी बात है कमेटी ने तब तक प्रोसीडिंग्स भी क्या स्टार्ट नहीं की होंगी, तो 75 डेज़ के बाद क्या हो जाएगी, वो कमेटी ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो जाएगी। The committee appointed shall examine the issue and may, and may if deems necessary conduct inquiry, seek expert opinion, direct any officer of the FBR or any other person to conduct an audit and shall decide the dispute by majority within 120 days of its appointment. मतलब कमेटी ने अपनी अपॉइंटमेंट से 120 दिन के अंदर क्या करना है, अपने उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करना है। Provided that in computing the aforesaid period of 120 days, the period if any for communicate, communicating the order of withdrawal shall be excluded. जैसे कि भी हमने देखा कि 75 डेज तक अगर विड्रॉल का ऑर्डर रिसीव नहीं होता कमेटी को, तब वो डिसॉल्व होगी। अगर वो सेवेंटी सेकेंड डे पे, सेवेंटी सेकेंड डे पे आपको विड्रॉल का ऑर्डर कमेटी को रिसीव होता है, तो फिर उस दिन से 120 दिन काउंट होने हैं उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए। The recovery of tax in connection with any dispute for which a committee has been appointed shall be deemed to have been stayed on withdrawal of appeal up to the date of the decision by the committee. मतलब क्या हुआ कि अगर पहले दिन ही क्या हो गया, आपको विड्रॉल का नोटिफिकेशन या ऑर्डर मिल गया है, तो उस दिन से लेकर जब तक का, जब तक कमेटी का डिसीजन नहीं आता उस दिन तक वो ऑटोमेटिकली जो टैक्स की रिकवरी है, वो टैक्स की पेमेंट है, उस पर क्या एक तरह का स्टे ऑर्डर इशू हो चुका है, वो डीम अंडरस्टूड है कि वो क्या है, स्टे उस पर हो गया हुआ है। The decision of the committee shall be binding on the commissioner and the aggrieved person, क्योंकि वो उन्हीं की रिक्वेस्ट पे कमेटी बनाई गई थी तो, तो उस कमेटी का जो डिसीजन होगा वो ज़ाहिर सी बात है उन दोनों पर क्या होगा, बाइंडिंग होगा। If the committee fails to decide within the period of 120 days, the board shall dissolve the committee by an order in writing, and the matter shall be decided by the court of law or the appellate authority which issued the order of withdrawal. मतलब अगर 120 दिन के अंदर जो रेलेवेंट कमेटी आपने बनवाई थी वो डिसीजन नहीं कर पाती, तो फिर जिस रेलेवेंट कोर्ट के पास आपकी अपील थी और आपने विदड्रॉ करवाई थी, तो ऑटोमेटिकली आपका आपका जो केस होगा, आपकी जो अपील होगी, दोबारा उसी कोर्ट के पास चली जाएगी और वो ऐसे ऐसे वो अंडरस्टूड होगा, ऐसे उसको ट्रीट किया जाएगा कि आपने उस अपील को कभी विदड्रॉ भी नहीं करवाया था। The board shall communicate the order of dissolution to the court of law and the commissioner. कि जैसे ही वो ऑर्डर ऑफ डिसोल्यूशन है वो किसको उन्होंने भेजना है, कोर्ट ऑफ Law को बोर्ड ने भेजना है और कमिश्नर को भेजना है। The aggrieved person on receipt of the order of dissolution shall communicate it to the court of law which shall decide the appeal within 6 months of the communication of said order. जैसे ही कोर्ट ऑफ Law का वो ऑर्डर रिसीव होगा डिसोल्यूशन का, तो उसने उस दिन से एक सौ, सॉरी, एक सौ अस्सी दिन के अंदर क्या करना है, उस मैटर को रेलेवेंट कोर्ट ने, चाहे वो हाई कोर्ट है, चाहे वो एपलेट ट्राइब्यूनल है, चाहे सुप्रीम कोर्ट है, उन्होंने क्या करना है, उसको रिजॉल्व करना है। The aggrieved person may make the payment of sales tax and other taxes as decided by the committee, and all decisions, orders and judgments made or passed shall stand modified to that extent. अगर वो डिसीजन में क्या होता है, उसको मॉडिफाई करते हैं, कम ज़्यादा करते हैं, तो वो भी क्या हो जाएंगे, ऑटोमेटिकली कम ज़्यादा हो जाएंगे। The board may prescribe the amount to be paid as remuneration for the services of the members of the committee. जो कमेटी के मेंबर्स उन्होंने अपॉइंट करने हैं तो वो उनकी क्या सक-, क्या कर सकती है रेम्यूनरेशन भी उन्होंने क्या करनी है, बोर्ड ने खुद प्रिस्क्राइब करनी है। The board may by notification make rules for carrying out the purpose of this section. This rule shall apply to all cases of dispute brought or specified for resolution under section 134A. पहले हम देख रहे थे कि कमेटी किस तरह से फॉर्मेशन उसकी होगी, अब हम कुछ रूल्स पढ़ने जा रहे हैं। अब वो यहाँ पर कह रहे हैं कि ये रूल्स हैं वो सारे डिस्प्यूट्स पर, सारे केसेस पर एप्लीकेबल होंगे जिसके थ्रू ये रेजोल्यूशन जो कमेटी हम यहाँ पर सेक्शन 134 जो भी हमने पढ़ा है उसके अंदर अगर हम बना, बनाने जा रहे हैं। Any person or class of person interested for resolution of any dispute under committee, कि आप अगर कमेटी के अंडर कर रहे हो, shall submit a written application for alternative dispute resolution to the board in form as set out after this rule.
कि जो भी आप डिस्प्यूट को रिजॉल्व करवाने जा रहे हो तो आपने क्या देनी है, उसके लिए एक रिटन एप्लीकेशन देनी है जिसमें आप अपने रीजंस को स्पेसिफाई करोगे, एक्सप्लेन करोगे कि आप क्यों चाह रहे हो कि आप इस कमेटी के थ्रू अपना जो डिस्प्यूट है, आपका अपना जो इशू है, हार्डशिप है, आप उसको रिजॉल्व करवाना चाहते हो। The board after examination of the content of application by a taxpayer and facts stated therein, अगर वो सेटिस्फाई है तो क्या करेगा, वो कमेटी बना देगा। तो फिर वो कमेटी क्या करेगी, कमेटी में क्या होना है, the following members, the committee consisting of the following members namely chief commissioner, large tax payer unit और कमिश्नर, मीडियम टैक्स पेयर्स यूनिट और एनी अदर कमिश्नर। ये सारे आपके क्या हैं, डिपार्टमेंट हैं या बोर्ड के ऑफिसर्स हैं, इनमें से कोई भी कमेटी का मेंबर हो सकता है। इफ पहले चार्टर्ड अकाउंट, अभी हमने ये सारी ऊपर पढ़ी भी हैं कि कौन-कौन ये पर्सन कौन से हैं, कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटेंट जिनको कौन अपॉइंट करता है, नॉमिनेट करता है, आपका जो एग्रीव्ड पर्सन है वो जिसने अपील की होती है, जिसने रिक्वेस्ट की होती है, वो नॉमिनेट करता है इस पर्सन को। या रिप्यूटेबल बिजनेस टैक्स पेयर या रिप्यूटेबल बिजनेसमैन, वो भी इस कमेटी का पार्ट हो सकता है। The board may appoint one of the members of the committee to be its chairman. वो बोर्ड क्या कर सकता है, इन कमेटी के किसी एक मेंबर को क्या करेगा, कमेटी का चेयरमैन बना देगा। An application filed under this rule may be disposed of by the committee within 30 days of its constitution. Provided that the time so specified may, if the requested by the chairman of the committee for reasons to be recorded in the request, be extended by the board to such extent. अब एक्सटेंशन कितने दिन की होगी, उस पर क्या लिमिटेशन है वो यहाँ पर मेंशन नहीं है। The chairman of the committee shall be responsible for the deciding the procedure to be followed by the committee, which may inter alia include the following, namely. अब यहाँ पर कुछ एग्जांपल्स हैं कि बोर्ड के चेयरमैन कौन से प्रोसीजर एक्सप्लेन कर सकता है, स्पेसिफाई कर सकता है जो क्या कमेटी ने फॉलो करने हैं। वो कह सकते हैं कि डिसाइड कि हमारी ये कमेटी की प्रोसीडिंग्स कहाँ पर होंगी, क्या हमारी क्यों, क्या टाइमिंग्स होंगी, क्या प्लेस होगी, किस डेट पर होगी और हमने किस तरह से करनी है, और उस कमेटी को सुपरवाइज कौन करेगा। जो भी इश्यूज़ हैं, नोटिस जो हमने भिजवाने हैं रेलेवेंट पर्सन को, जो एग्रीव्ड पर्सन है जिनको हमने बुलवाना है कि आपके इस दिन पर हमने प्रोसीडिंग्स होंगी, आपके डिस्प्यूट पे आप दोनों ने आना है। To requisition and produce relevant record, या वो कहता है कि आपने क्या करना है, जो विटनेस है वो प्रोवाइड करने हैं, ये लेकर आने हैं, तो वो जिस तरह से उन्होंने उनको कम्युनिकेट करना है वो सारे प्रोसीजर्स किसने करने हैं, chairman of the committee responsible है इन सारे के सारे डिसीजंस के लिए।
The committee may conduct inquiry, seek expert opinion, या वो किसी का ऑडिट भी करवा सकते हैं। To conduct audit and make recommendation to the committee in respect of dispute or hardship. The committee may determine the issue and may thereafter seek further information or data or expert opinion to make or cause to be made such inquiries. वो इशू भी कर सकते हैं कुछ मैटर्स को, या फर्दर इन्फॉर्मेशन भी क्या कर सकते हैं, सीक कर सकते हैं आपके रेलेवेंट इशू को रिजॉल्व करने के लिए। The applicant may withdraw the application at any time before the committee submits its recommendation to the board. अब बोर्ड क्या, कमेटी क्या करती है, बोर्ड को रिकमेंडेशन देती है, तो रिकमेंडेशन से पहले, मतलब डिसीजन से पहले जो एप्लीकेंट है वो क्या कर सकता है, विदड्रॉ भी कर सकता है। The chairman of the committee shall send a copy of the recommendation to the committee, to the board, applicant and the concerned commissioner. The board on its own motion or on the request of the applicant may refer back the recommendation to of the committee for rectification of any mistake. अगर उसमें कोई मिस्टेक है, कोई मसला है, अगर वो जो एप्लीकेंट है उसने आइडेंटिफाई किए हैं, तो वो बोर्ड को रिक्वेस्ट करेगा कि आप कमेटी को कहें कि इसको क्या करें, वो उसको मॉडिफाई करें, इसको क्या करें, रेक्टिफाई करें। जब बोर्ड को खुद रियलाइज़ होता है, जब उसको अपने ऑर्डर को पढ़ता है, रिकमेंडेशन को पढ़ता है कि इसमें कुछ एरर्स हैं, तो वो खुद भी उसको रेक्टिफाई कर सकता है। द कमेटी आफ्टर रेक्टिफिकेशन क्या करेगी, नई क्या रिकमेंडेशन क्या करेगी, वो सबमिट करवाएगी बोर्ड को, जितना बोर्ड ने उसको टाइम दिया होगा कि आपने इस टाइम के अंदर उसको क्या करना है, रेक्टिफाई करना है। The board after examining the recommendation shall finally decide the dispute. मतलब फाइनल डिसीजन किसने देना है, बोर्ड ने देना है, within 90 days of receipt of such recommendation. कि जैसे ही बोर्ड को रिकमेंडेशन रिसीव होंगी तो बोर्ड ने within 90 days of such receipts क्या करना है, अपना फाइनल डिसीजन देना है कि जी इस डिस्प्यूट का क्या डिसीजन है। If order is not passed by within 90 days, तो जो रिकमेंडेशन होंगी जो कमेटी की, वो क्या कंसिडर की जाएंगी कि ये यही ऑर्डर है आपके बोर्ड का, यही बॉर्डर ऑर्डर किसका है, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का है, FBR का है। The copy of order passed by the board shall be provided to the applicant and the commissioner. जो भी रेलेवेंट कमिश्नर होगा, जो एप्लीकेंट होगा, उन्होंने क्या करनी है, इस ऑर्डर की कॉपी उनको भिजवानी है। On receipt, on receipt of the board's order, the concerned commissioner shall implement the order. अगर उस ऑर्डर में है कि जो रेलेवेंट टैक्स जो आपने असेसमेंट पास की थी वो गलत थी, तो वो असेसमेंट को क्या कर देगा, कैंसिल कर देगा जो रेलेवेंट कमिश्नर होगा, कंसर्न कमिश्नर होगा। जो भी ऑर्डर गिवन होगा उसने उसी के मुताबिक क्या करना है, उसको इम्प्लीमेंट करना है। An order passed by the board shall cease to exist. अगर वो क्या करते हैं, वो उनको ये अंदाज़ समझ लगती है कि जो उन्होंने इन्फॉर्मेशन ली है, जहाँ पर क्या है इस ऑर्डर में कुछ फ्रॉड हुआ है या मिस रिप्रेजेंटेशन हुई है, फैक्ट्स को जहाँ पर ऊपर नीचे किया गया है, जो बोर्ड का ऑर्डर फिर क्या हो जाएगा, वहाँ पर नलीफाई हो जाएगा, उसकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी। यहाँ पर आपका जो चैप्टर 16 है वो क्या हो गया, एंड हो गया है। चल अब हम स्टार्ट करेंगे आपका सेल्स टैक्स का पोर्शन।